अगली खबर है मद्धे प्रदेश के उजयन से जहां बैंक से जुड़ी बड़ी घटना घटेत होने पर उजयन पुलिस कप्तान और एडिशनल एसपी ने ली जिले के सभी बैंक मैनेजर्स की मिटिंग मद्धे प्रदेश उजयन के पुलिस कप्तान सतेंद्र कुमार शुकल और एडिशनल एसपी आकाश भूरिया ने जिले के सभी बैंक प्रबंदकों की मिटिंग ली इस मिटिंग में मद्धे प्रदेश के जबलपूर और ग्वालियर में हुई घटना को लेकर अफगत कराया कप्तान सतेंद्र कुमार शुकल और एडिशनल एसपी आकाश भूरिया द्वारा मिटिंग में पहुँचे सभी बैंक प्रबंदकों को बताया आपको आपके शेत्र के थाना प्रबारियों से संपर्क बनाए रखना है यदि कोई इस प्रकार की अवैद गतिवीदी या ज्यात व्यक्ती बैंक के आसपास नजर आता है तो तुरंत अपने शेत्र के थाना प्रबारी और पुलिस को सूचना देकर अफगत कराएं जिस थाना शेत्र में आपकी बैंक से उस थाना प्रबारी का नंबर आपके पास होना चाहिए बविश्य में जवलपुर और ग्वालियर जैसी घटना ना घटे उसके लिए पुलिस कप्तान द्वारा बैंक प्रबंदोकों को कई महत्वक्त कून जानकारियां देते हुए अफगत कराया गया सर आज बैंक मेनजरों की मीटिंग लिए गई है कि तंदर्म में लिए अधिए बैंकिंग एक हमारे सोसाइटी में एकोनौमिक ग्रोथ और एकोनौमिक डेवलपमेंट के लिए बहुत इंपोर्टन रिपैलू होता है और इनकी सेफटी सेक्योर्टी भी हमारे लिए काफी रिपैल पुलिस ऑफिसर के नाथे या पुलिस सिस्टम के नाथे इनकी सुरक्षा है खासकर जो एटी म सिनके हैं और बैंकिंच ओर ट्रांजक्शन हो रहे हैं इसके अलावा जो इनके सेक्योर्टी गाड्स लगे हैं इनका वेरिफिकेशन कर आए और इसके सब ये कारबी प्रदेश में अभी कुछ इस तरह की घटना करम हुए है इसको इन सभी वेंकर्स को इसी कम में संसिटाइज करने के लिए और उनके साथ एक डिसकस करके और बहतर जो सेक्योर्टी और सेफटी की जो तरीके हैं उनको अपनाने के लिए खासकर जिसमें फायर डिटेक्शन अल इसके लावाज चीशी टीवी है और जो बैंकिंग के जो जो बैंकिंग के जब ले जाती है वैंस ले जाती है क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए इस पर विस्तार से चर्चा की गई है और आगे आने वाले समय में इनको पंदरा तारीक तक का समय दिया गया है फंद्रा माज तक जो आज इनको निर्देश दिये गया है उसके रिव्यू के लिए पिर अलग से फिर एक पैठा को दोनों यह घटना हुई है जिसमें एक में एटीम ब्रेक करने की घटना है दूसरा एक कैश्ट वेन से जो दूट हुई है इस तंदर में भी इंसे डिसकेशन हुआ है औ और उसमें क्यास तुरच्छा इंतजाम किये जाने चाहिए क्यास प्रिकॉर्शन्स ली जाने चाहिए